बॉलीवुड के इतिहास की अगर अभी तक की सबसे कोई घटिया और दो कौड़ी की फिल्म रही है तो उसका नाम है विवेक रंजन अग्निहोत्री द्वारा निर्देशित the Kashmiri files. ये फिल्म इतनी घटिया है, इतनी घटिया है कि इसमें ना ही एक कोई गाना है, ना ही कोई हॉट सी सुंदर सी अभिनेत्री इसमें अपना रंगमंच कर रही है, ना ही कोई हॉट और बोल्ड सीन है और ना ही कोई एडवेंचर, थ्रिल और ये सारी सीन इसमें नहीं है। ये फिल्म इतनी घटिया है कि इसको देखने के बाद निकलता हुआ हर दर्शक रो ही रहा था। शायद इसीलिए इस घटिया फिल्म को 600 से ज़्यादा स्क्रीन्स नहीं दिए गए हैं। ये फिल्म कश्मीरी पंडितों द्वारा 1990 तक कश्मीर को गुलाम बनाने जाए पर आधारित है। जिस तरीके से कश्मीरी पंडितों ने वहाँ के मुसलमानों, वहाँ के इस्लामी और कश्मीरियत की हत्या करी 1990 तक, उस पर आधारित है कि किस तरीके से बाद में उनकी आंखें खुली और वो कश्मीर छोड़ के बाहर आके एक रेफ्यूजी बन गए। इस फिल्म में इतना झूठ, इतना फरेब दिखाया गया है, शायद इसीलिए इस झूठ और फरेब को प्रसार करने के लिए कोई भी एक सच्चा और बड़ा पत्रकार और ना ही कोई मीडिया हाउस सामने आ रहा है। मीडिया हाउस तो छोड़िए, खुद कपिल शर्मा के शो में भी इसको प्रमोशन करने का मौका नहीं मिला। अब ये फिल्म इतनी घटिया है, इतनी घटिया है तो इसकी इतनी बात क्यों हो रही है, इतना चर्चे में क्यों है, आखिर क्यों इस फिल्म का इतना प्रचार प्रसार हो रहा है और निकलने वाला हर व्यक्ति रो रहा है और रोने के साथ एक विनम्र भाव से, एक भाव विभोर स्थिति में हर एक व्यक्ति को इस फिल्म को ज़्यादा से ज़्यादा देखने के लिए एक मैसेज कन्वे कर रहा है। आखिर रीज़न क्या है, आइए जानते हैं। जब फिल्म शब्द शब्दकोश में जुड़ा होगा तो उसकी परिभाषा क्या लिखी गई होगी? जितना हम सोच पा रहे हैं, हमारे अनुसार फिल्म का मतलब एक चलचित्र, एक चलने वाला किसी वीडियो और घटना पर आधारित एक सच्चा और सटीक जो चलचित्र के माध्यम से, वीडियो के माध्यम से लोगों को दिखाया जाए, इंटरटेन किया जाए, वही शायद एक फिल्म की मानक परिभाषा होगी। लेकिन आजकल के परा समावेश में, परिवेश में जो बॉलीवुड की मूवियाँ बन रही हैं वो इसको पूरी तरीके से गलत साबित कर रही हैं। लेकिन बीच-बीच में the Kashmiri file जैसी मूवी आती हैं और फिल्म की मानक परिभाषा को हम सभी तक समझ रखती हैं। अगर the Kashmiri files की, the Kashmiri files movie की अभी तक की बात करें, अगर हम अभी तक का अपडेट आपको दें तो 11 मार्च 2022 को शुक्रवार के दिन ये मूवी पूरे भारत के विभिन्न विभिन्न सिनेमाघरों में लॉन्च हुई थी और लॉन्च होने के छह सौ, छह सौ स्क्रीन ही इसको दिए गए थे, 600 प्लस स्क्रीन इसको पूरे भारतवर्ष में मिले थे। उसके बावजूद इसने एक दिन का लगभग 3.55 करोड़ का बिजनेस कर लिया है और वर्ल्ड वाइड की अगर बात करें तो 4.5 अप्रॉक्स करोड़ का इसने बिजनेस पूरे दुनिया में अभी तक इसने कर लिया है। बॉलीवुड की और तमाम जगत की ये उन चुनिंदा फिल्मों में इसका नाम शामिल हो गया है जिसका प्रचार प्रसार पूरा भारतवर्ष कर रहा है। सभी स्टोरी, सभी के मैसेज में the Kashmiri files के पोस्टर्स लगाए जा रहे हैं, मूवी की क्लिप्स लगाई जा रही हैं और पूरे परिवार के साथ इस फिल्म को ज़्यादा से ज़्यादा देखने के लिए प्रेरित किया जा रहा है। ये फिल्म ब्लॉकबस्टर की रेस में आगे बढ़ चुकी है और यकीन मान लीजिए आने वाले दिनों में ये फिल्म कई सारे कीर्तिमान स्थापित करेगी। आखिर इस फिल्म में ऐसा है क्या? ना ही इसमें कोई हॉट सीन्स है, ना ही कोई बोल्ड सीन्स है, ना ही कोई सुंदर सी अभिनेत्री इसमें अपना अंग प्रदर्शन कर रही है। उसके बावजूद भी इस फिल्म का इतना नाम क्यों हो रहा है? इस फिल्म के इतने नामित होने की, इतने इसका प्रचार प्रसार होने का सिर्फ एक कारण है, वो है सच्चाई। जिस सच्चाई के साथ इसमें विवेक अग्निहोत्री जी ने 1990 के दशक में हुए नरसंहार, कश्मीरी पंडितों, कश्मीरी हिंदुओं के नरसंहार को दिखाया है, यही कारण है कि ये फिल्म की जो प्राकृतिकता है वो लोगों को पसंद आ रही है। कश्मीरी पंडितों के दुख को, उनके ऊपर हुए इस अमानवीय व्यवहार को जिस तरीके से विवेक अग्निहोत्री जी ने दिखाया है, शायद यही कारण है इसको आईएमडीबी में टेन प्लस की रेटिंग और हर कोई इसको फाइव प्लस की रेटिंग दे रहा है। फाइव स्टार की रेटिंग देने के लिए अपने आप को नाकाबिल कहते हुए फिर भी फाइव प्लस की रेटिंग दे रहे हैं। ये इस बात का प्रमाण है कि इस फिल्म की लोकप्रियता कितनी बढ़ गई है। इस फिल्म में कुछ ऐसे डायलॉग हैं जिसको लोगों के मन में घर बनाने के लिए कोई रोक नहीं पाया है। उसमें सबसे पहला डायलॉग है कि जब तक सच जूते पहनता है तब तक झूठ पूरी दुनिया के चक्कर लगा के आ जाता है। दूसरा बहुत बढ़िया डायलॉग जो कि मुझे लगा, बाकी इसमें सारे डायलॉग अच्छे हैं, वो डायलॉग था कि सच सपने सच नहीं होते हैं, उनके पीछे भागना पड़ता है। तीसरा एक डायलॉग जो कि काफ़ी चर्चित रहा इस वीडियो में, लोगों ने बात करी, और ये वो ओरिजिनल डायलॉग था जो कि 1990 के दशक में कश्मीरी पंडितों और हिंदुओं के खिलाफ इस्तेमाल किया गया था। उसका नाम था रलिव गलिव जलिव। रलिव मतलब कन्वर्ट हो जाओ, गलिव मतलब या तो आप जो है भाग जाओ, और रलिव जलिव मतलब या तो आप मर जाओ। कुछ इसमें ऐसे किरदार भी रहे हैं जिनकी प्रशंसा विश्व स्तर पर हो रही है। उसमें सबसे पहला नाम आ रहा है कृष्णा पंडित का, जो कि दीपक कुमार जी ने इसको करा है। दीपक कुमार जी यानी एज कृष्णा पंडित की जो आखिरी की स्पीच रही है, अगर आपने नहीं देखा है तो घर जरूर जाके ये मूवी देखिएगा। उस मूवी में कश्मीर को जिस तरीके से नैरेट किया गया है, उसने सभी के रोंगटे खड़े कर दिए थे। और सबको मालूम है national award winner anupam Kher ji की एक्टिंग के बारे में। उन्होंने पुष्कर नाथ पंडित का जो किरदार, जो जो अभिनय किया है, वो बिल्कुल काबिल तारीफ़ है। पुष्कर नाथ पंडित जी उनके अपने खुद के पिताजी का नाम है, उन्होंने इस फिल्म में पुष्कर नाथ पंडित जो कि उनके पिताजी हैं, उन्हीं का अभिनय किया है। ये बातें थी फिल्मों से रिलेटेड। इस फिल्म की राह आसान नहीं रही है। फिल्म के पोस्टर से लेके अभी तक इसको कई सारे विवादों और कई सारे मुश्किलों का सामना करना पड़ा है। पोस्टर आने के बाद ही शिकारा जैसी मूवी के पोस्टर रिलीज़ हो जाते हैं। इससे पहले ही शिकारा जैसी मूवी को पेश करके इस फिल्म को प्रोपेगेंडा बता दिया जाता है। इसके फिल्म के ट्रेलर के रिलीज़ होने से पहले ही कई सारे मीडिया हाउसेज इस फिल्म को प्रोपेगेंडा बता देते हैं। इसके खिलाफ कई सारे बॉम्बे हाई कोर्ट में केसेस भी आ गए हैं। खुद विवेक रंजन अग्निहोत्री के ऊपर फतवे जारी हो जाते हैं। ये था पूरा मामला अभी तक इस फिल्म के बारे में। आपको ये फिल्म कैसी लगी अगर आपने देखा है, आप कहाँ से इस वीडियो को देख रहे हैं, इस फिल्म का बेस्ट डायलॉग, बेस्ट एक्टर और बेस्ट बात जो आपके दिल को छू गई वो क्या है, हमें बताइएगा। आप बने रहिएगा बोल बच्चन में ऐसे तमाम कंटेंट्स के लिए, तमाम वीडियो के लिए। आप देख रहे हैं बोल वचन। जय हिंद, जय भारत।